Hello guys, welcome back to my channel. आज हम करने जा रहे हैं next topic of income tax chapter first introduction, computation of tax for the assessment year 2021 to 22 कि किस तरह से अब आप जो हैं टैक्स को compute कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो इनके लिए डिफरेंट जो इंडिविजुअल्स हैं उन डिफरेंट इंडिविजुअल्स के लिए डिफरेंट रेट्स बनाए गए हैं जिस हिसाब से उनको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो पहला है हमारे पास जनरल रेट्स। इनमें short term capital gains, long term capital gains, या आपने कोई लॉटरी जीती है, क्रॉसवर्ड पजल जीता है, रेसेस कोई विन की है, इस तरह के जो भी हमारे पास इनकम रिसीव्ड हुई है, इन सबको एक्सक्लूड करने के बाद ये जनरल रेट्स निकलते हैं। ठीक है, इसमें ये सारी चीज़ें नहीं आएंगी अगर हम जनरल रेट्स से जो है क्वेश्चन करेंगे। क्या क्या एक्सक्लूड होगा? Short term capital gain, long term capital gain, winning from lottery, crossword puzzles and races etcetera. उसके बाद पहला आता है individual. Senior citizen. Senior citizen यानी वो पर्सन जो इंडिया में रह रहा है और जिसकी जो एज है वो सिक्सटी ईयर्स है या उससे ज़्यादा है, लेकिन एटी ईयर्स से कम है। मेनली क्या हुआ, सिक्सटी ईयर्स से ज़्यादा और एटी ईयर्स से कम। अगर वो थ्री लाख की इनकम अर्न कर रहा है तो उसको कोई भी जो है टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं है, निल टैक्स होता है, कोई रेट नहीं है। नेक्स्ट ऑन टू लाख, अगर मान लीजिए उसकी इनकम फाइव लाख थी, थ्री लाख पर तो उसने कोई टैक्स पे नहीं किया, टू लाख पर उसको टैक्स पे करना होगा फाइव परसेंट का। फिर next on five lakh, five lakh पर ट्वेंटी परसेंट, नेक्स्ट बैलेंस जो भी बचेगा वो थर्टी परसेंट का होगा। बी दूसरा इंडिविजुअल सुपर सीनियर सिटीजन जो रेजिडेंट है इंडिया में, जिनकी एज एट्टी से ज़्यादा है, एट्टी है या एट्टी से ज़्यादा है, तो हम उसके लिए इनकम क्या है, five lakh, five lakh minimum exemption limit है। अगर वो पाँच लाख रुपए कमा रहा है तो उसको कोई भी टैक्स पे नहीं करना, लेकिन अगर वो पाँच लाख से ऊपर का कमा रहा है, अनदर फाइव लाख कमा रहा है, तो उसको ट्वेंटी परसेंट का टैक्स देना पड़ेगा और जो भी बाकी बैलेंस बचा उसको थर्टी परसेंट का उस पर टैक्स देना पड़ेगा। मान लीजिए उसकी जो इनकम थी वो थी ट्वेंटी लाख, ठीक है, ट्वेंटी लाख में से फाइव लाख उसने, फाइव लाख के उसके ऊपर कुछ भी नहीं देना पड़ा, अनदर फाइव लाख के ऊपर उसको ट्वेंटी परसेंट देना पड़ा। अब बाकी का कितना बचा, टेन लाख, टेन लाख के ऊपर उसको थर्टी परसेंट पे करना पड़ेगा टैक्स। अभी कैसे compute करेंगे अभी हम आगे देखते हैं। ये जितने भी टैक्स रेट्स हैं ये आपको लर्न करने होंगे, सारे के सारे याद रखने होंगे, उसके बाद ही आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। अदर इंडिविजुअल, और कोई इंडिविजुअल है, मेल है, फीमेल है, एओपी है, बीओआई है, एचयूएफ है, अगर ये जो है हम लोग अदर इंडिविजुअल में आते हैं, इसमें क्या है, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड की जो इनकम है उस पर कोई भी टैक्स पे नहीं करना। Next two thousand two lakh fifty thousand की पर फाइव परसेंट, फिर नेक्स्ट फाइव लाख पर ट्वेंटी परसेंट और जो बैलेंस बचेगा उसके ऊपर थर्टी परसेंट। तो हमारे रेट्स किस तरह से हैं, ये जो रेट्स हैं अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड किए गए हैं, अलग-अलग एज के हिसाब से डिवाइड किए गए।
अब जो न्यू रिजाइम आया है, पहले सिर्फ ओल्ड रिजाइम चलता था, न्यू रिजाइम आया है हर एक इंडिविजुअल के लिए। इसमें क्या है, सिर्फ आपकी इनकम को देखा जाएगा, एज का कोई मैटर नहीं होगा। तो न्यू रिजाइम के हिसाब से अगर आपकी इनकम 2.5 लाख है तो आपको कोई भी टैक्स पे नहीं करना, लेकिन 2.5 लाख से 5 लाख के बीच में है तो 5%, 5 लाख से 7.5 लाख के बीच में है तो 10%, यानी टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का यहाँ पर हर किसी में एक डिफरेंस रहेगा। तो 7.5 लाख से अगर 10 लाख है तो 15%, और 10 लाख से 12.5 लाख है 20%, टू ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख से 15 लाख पर 25%, 15 लाख से अबव है तो उसके बाद 30%। उसके बाद आता है कुछ स्पेशल रेट्स। हमने जनरल रेट की बात की थी जिसमें short term capital gain, long term capital gain नहीं आएंगे, विनिंग फ्रॉम लॉटरीज नहीं आएगा। तो जो उधर नहीं आया जनरल रेट्स में वो स्पेशल रेट्स में इंक्लूड किया जाएगा। अगर कोई शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ है under the section 111A तो 15% टैक्स रेट लगेगा। लॉन्ग टर्म कोई कैपिटल गेन है तो 20% लगेगा। On gains from listed shares without indexing the cost of acquisition, listed share पर कुछ गेन हुआ है जिसका आपने अभी कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन नहीं इंडेक्स किया, नहीं निकाला, तो उस पर 10% लगेगा। Long term capital gain under the section 112A 10% लगेगा अगर कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है। और कोई विनिंग फ्रॉम लॉटरीज है, क्रॉस वर्ड पजल्स है, क्रॉस हॉर्स रेसेस है, तो इन पर 30% टैक्स रेट लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट है rebate of income tax. In case of an individual resident in India whose total income does not exceed rupees 5 lakh shall be entitled to a deduction from the amount of income tax payable up to 12,500. म-, कोई पर्सन रेजिडेंट है इंडिया में, अगर उसकी जो इनकम है वो 5 लाख से कम है तो उसको रिबेट मिल जाता है इनकम टैक्स पे 12,500 का। ठीक है, यानी उसको इतना पैसा पे नहीं करना पड़ेगा। कुछ डिडक्शंस ऑफर हो जाती हैं। ये जो डिडक्शंस हैं ये हमारे जो है ओल्ड रिजाइम में ज़्यादातर ऑफर होती हैं, न्यू रिजाइम में ऐसी कोई डिडक्शन नहीं ऑफर होती है। उसके बाद है रेट ऑफ सरचार्ज और इनकम टैक्स। अब सरचार्ज क्या होता है? सरचार्ज एक ऐसा चार्ज होता है, मान लीजिए आपने इनकम टैक्स निकाल लिया, ठीक है, उस टैक्स के ऊपर जो चार्ज लगेगा, उस टैक्स के ऊपर भी जो चार्ज लगना है, दोबारा चार्ज लगना है, उसको हम बोलते हैं सरचार्ज। तो रेट क्या होगा सरचार्ज का? Where the total income under section 111A and 112A of the Income Tax Act exceeds 50 lakh but do not exceed 1 crore, तो उस पर टैक्स रेट 10% का लगेगा। 50 लाख से ज़्यादा है लेकिन 1 करोड़ से कम है तो 10% का। सेकंड में ये बोला है कि टोटल इनकम जो है इंक्लूडिंग इनकम, इसमें इनकम जो है वो इंक्लूड होगी बाय वे ऑफ डिविडेंड या income under sections 111A and 112A of the Income Tax Act. यहाँ पर इनकम कैसे एग्जीट होगी? 1 करोड़ से ज़्यादा लेकिन 2 करोड़ से कम, तो 15% टैक्स लगेगा। और अगर इनकम इन सबको हटाकर excluding income by way of dividend, बाय वे ऑफ डिविडेंड जो भी इनकम मिल रही है उसको निकाल दिया जाए और जो भी सेक्शन वन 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 ए और वन वन टू ए के बीच में बोले गए हैं, इन सेक्शंस के अलावा जो इनकम इनको रिसीव होगी उस पर टैक्स अगर टू करोड़ से ज़्यादा है लेकिन पाँच करोड़ से कम है तो टैक्स रेट होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। उसके बाद अगर टैक्स रेट सॉरी अगर इनकम फाइव करोड़ से ज़्यादा है तो टैक्स रेट होगा थर्टी सेवन परसेंट, लेकिन कौन सी इनकम एक्सक्लूड होंगी यहाँ पे भी बाय वे ऑफ डिविडेंड और जो income under section one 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 A and one one two के अंदर जो भी आ रही है इनकम वो सारी एक्सक्लूड होंगी। अब यहाँ पर जो टोटल इनकम है उसमें वे ऑफ डिविडेंड से जो भी इनकम मिल रही है वो इंक्लूड होगी, साथ साथ इन सेक्शंस की इनकम भी इंक्लूड होगी। और अगर इनकम टू करोड़ है लेकिन उससे ज़्यादा है तो भी पंद्रह परसेंट टैक्स रेट लगेगा, but it is not covered under clauses C and D above. C और डी के जो क्लॉजेस हैं इसके अंदर इनकी इनकम को कवर नहीं किया जाएगा, ठीक है, इनसे अलग, क्योंकि इसमें यहाँ वे ऑफ डिविडेंड इंक्लूड है लेकिन उनमें वे ऑफ डिविडेंड जो है वो इंक्लूड नहीं है, सेक्शंस जो भी दिए हुए हैं उनकी इनकम भी इनमें इंक्लूड नहीं है, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ ये दो पॉइंट ही हैं जहाँ पर एक्सक्लूड की गई हैं इनकम्स को, डिविडेंड की इनकम को और सेक्शंस की इनकम को, बाकी सब में इंक्लूड ही किया गया है, ठीक है। अब एक इंपॉर्टेंट नोट है, the rebate is all available on the tax computed before charging of education and health cess which is four percent at present. Rebate जो है वो एजुकेशन और हेल्थ सेस से पहले दिया जाएगा, ठीक है। और जो है एजुकेशन और हेल्थ सेस का जो वो लगता है टैक्स लगता है वो होता है सिर्फ और सिर्फ फोर परसेंट। अब क्वेश्चन करने से पहले मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था हमारा प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर, ठीक है, इसका पूरा डिटेल मेरी पहली वाली वीडियो में है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन और कर देती हूँ कि असेसमेंट ईयर में क्या है। जैसे हमारा ये जो ईयर चल रहा है financial year, first April 2021 to thirty first March 2022, ये हो गया हमारा असेसमेंट ईयर। इससे पिछले वाला बिल्कुल इमीडिएट प्रीसीडिंग ईयर कौन सा होता है, प्रीवियस ईयर। तो प्रीवियस ईयर कौन सा हुआ, first April 2022 thirty first March 2021। अब ज़रूरी नहीं होता कि ये वाला हमारा हर बार असेसमेंट ईयर ही हो या ये वाला हर बार हमारा प्रीवियस ईयर हो। जिस तरह से क्वेश्चन में जो गिवन है वो उसी को देखना होगा। जो ईयर बोला गया है कि ये असेसमेंट ईयर है या ये प्रीवियस ईयर है, क्योंकि अब देखो मैंने पिछले साल इनकम अर्न करी, इस ईयर में मैंने इनकम अर्न करी, अब मैं जो हूँ इसमें टैक्स पे करूँगी।
इस ईयर में जो है टैक्स पे करूँगी इस इनकम का जो कि मैंने पिछले साल अर्न करी। लेकिन जो ये मेरे लिए ये वाला जो ईयर है ये भी तो मेरे लिए असेसमेंट ईयर है, क्योंकि जो इनकम मैंने first April 2019 to thirty first March two thousand and twenty में जो इनकम अर्न करी थी उसके ऊपर तो टैक्स मैंने यहाँ पे किया ना, तो यानी ये वाला ईयर तो मेरे लिए प्रीवियस ईयर भी हो गया एक तरीके से और असेसमेंट ईयर भी हो गया। तो ये कह सकते हैं कि जो प्रीवियस ईयर है वो असेसमेंट ईयर भी हो सकता है, और ज़रूरी नहीं है कि प्रीवियस ईयर और असेसमेंट ईयर हमेशा सेम रहे, वो चेंज भी हो सकते हैं as according to the question या एज अकॉर्डिंग जैसे इनकम टैक्स आप पे करेंगे। ठीक है, अब क्वेश्चन देखिए, सैलरी गिवन है सिक्स लाख, बिजनेस इनकम हो रही है थ्री लाख की, हाउस प्रॉपर्टी से कोई इनकम है फाइव लाख की, कैपिटल गेन गिवन है two lakh, other sources four lakh, insurance paid one lakh. अभी इंश्योरेंस जो पे की गई है ये एक तरीके से आपका डिडक्शन होगा यहाँ पर अंडर द सेक्शन एटी सी। मैंने बोला था कि जब हम इनकम टैक्स compute करते हैं तो एटी सी से लेके एटी यू तक के जितने भी सेक्शंस के अंदर जो भी इनकम्स आती हैं उनको हम डिडक्ट करते हैं। तो यहाँ पर अब टोटल इनकम कितनी हो गई, इन सबको टोटल करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे gross total income. Gross total income में से जो इंश्योरेंस ये पे किया गया इसको हम लेस कर देंगे, नाइनटीन लाख आ गया। अब हम दो तरीके से देखेंगे, एक होता है ओल्ड रिजाइम, एक था न्यू रिजाइम, यानी नए टैक्स का रेट्स जो है वो हमारे सिर्फ इनकम के हिसाब से हुए, और ओल्ड रिजाइम यानी जिस तरह से आपकी एज है उस हिसाब से जो टैक्स रेट्स हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर जो है यही अज्यूम करके चलेंगे कि यहाँ पर एक वही इंडिविजुअल्स हैं मेल और फीमेल वाला जो हमने पॉइंट किया था। अब नाइनटीन लाख टोटल इनकम हो गई। अब देखो अब क्या है, ठीक है, अब नाइनटीन लाख में से सबसे पहले हम टू लाख फिफ्टी थाउजेंड निकालेंगे जिस पर हमें कोई भी टैक्स पे नहीं करना। ठीक है, फिर next two lakh fifty thousand निकाला जिसके ऊपर हमें कितना टैक्स पे करना पड़ेगा, सिर्फ फाइव परसेंट। तो इसका फाइव परसेंट निकाला ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड। फिर नेक्स्ट ऑन फाइव लाख, फिर फाइव लाख पर निकालेंगे वन लाख। उसके बाद बोला था क्या था बैलेंस, जो भी बैलेंस बचेगा उस पर निकालेंगे। तो नाइनटीन लाख में से जो अब यहाँ पर five lakh, two lakh fifty, two lakh fifty, ये भी फाइव लाख हो गए, टेन लाख का टोटल अमाउंट बचा कितना नाइन लाख, यानी ये जो बैलेंस बचा है अब नाइन लाख पर थर्टी परसेंट का रेट निकालेंगे, ये निकल आया टू लाख सेवेंटी थाउजेंड। इन तीनों का टोटल कर दो three lakh eighty two thousand five hundred. पहले क्या किया two lakh fifty thousand nil, कोई रेट नहीं है। देखो first two lakh fifty thousand पर कोई रेट नहीं है, नील है। फिर next two lakh fifty thousand पर फाइव परसेंट, फिर ट्वेंटी, फिर थर्टी। ठीक है, फिर फाइव परसेंट निकाला था कितना आया इतना। फिर उसके बाद फाइव लाख पर निकालेंगे नेक्स्ट, कितना रेट है ट्वेंटी परसेंट। अब ट्वेंटी परसेंट के रेट पर कितना निकल कर आएगा वन लाख। उसके बाद बाकी का बचा नाइनटीन लाख में से अब माइनस कर दें टेन लाख, कितना आ गया? नाइन लाख। अब नाइन लाख पर निकालेंगे थर्टी परसेंट का रेट, तो ये कितना आ जाएगा? Two lakh seventy thousand. फिर इन तीनों का जब हमने टोटल करा तो हमारे पास टोटल आ गया three lakh eighty two thousand five hundred. अब ये जो three lakh eighty two thousand five hundred है, अब इस पर हमें जो है हेल्थ एंड एजुकेशन सेस भी पे करना होगा, ठीक है। तो हेल्थ एंड एजुकेशन सेस में इसका फोर परसेंट निकाल लो, फोर परसेंट निकाला, फोर परसेंट को ऐड कर देंगे, फिफ्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड आ जाएगा इसका फोर परसेंट, टोटल कर दिया। अब इसी को हम न्यू रिजाइम से करके देखते हैं। हमारी टोटल इनकम ट्वेंटी लाख है। मैंने न्यू रिजाइम के टाइम पर यह भी बताया था कि यहाँ पर आपको कोई भी डिडक्शंस ऑफर नहीं होती हैं, ओल्ड रिजाइम में ऑफर होती हैं, तो यहाँ पर आपको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलेगी, आपको पूरी टोटल इनकम पर ही टैक्स पे करना होगा। उसमें आपने नाइनटीन लाख पर करा, वन लाख का आपको डिडक्शन मिल गया, लेकिन यहाँ नहीं मिलेगा। अब टोटल इनकम में ट्वेंटी लाख, पहले टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के लिए नील, फिर next two thousand sorry two lakh fifty thousand के लिए फाइव परसेंट, फिर नेक्स्ट के लिए टेन परसेंट, फिफ्टीन परसेंट, फिर ट्वेंटी परसेंट, फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट, ऐसे ही निकालते रहेंगे। उसके बाद जब यहाँ लास्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट आ जाएगा तो बैलेंस जो है, जो भी बैलेंस बचेगा उस पर थर्टी परसेंट निकाल देंगे। अब ये देखो न्यू रिजाइम का मैंने दिखाया भी था आपको टेबल। पहले टू लाख फिफ्टी के लिए कुछ भी नहीं है, फिर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के लिए फाइव परसेंट, फिर टू लाख फिफ्टी के लिए टेन, फिर टू लाख फिफ्टी के लिए फिफ्टीन, फिर उसके बाद टू लाख फिफ्टी थाउजेंड के लिए ट्वेंटी परसेंट, फिर दोबारा से ट्वेंटी फाइव परसेंट, यहाँ पर आके रुक जाना है। उसके बाद ये देखना है कि इसके अबव वाला कितना है, तो वो थर्टी परसेंट जो भी बैलेंस बचेगा उस पर थर्टी परसेंट निकाला जाएगा, ठीक है। अब इन सबको हमने कैलकुलेट कर लिया। कैलकुलेट करने के बाद इसका टोटल कर देंगे और इसका टोटल करने के बाद हेल्थ एंड एजुकेशन सेस पर दे देंगे फोर परसेंट, फोर परसेंट दे दिया, जो भी टोटल निकल कर आएगा इतना आपको इनकम टैक्स पे करना होगा ऑन ट्वेंटी लाख, ठीक है। अब ये न्यू रिजाइम के जो रेट्स हैं और जो ओल्ड रिजाइम के रेट्स हैं, जो इंडिविजुअल्स के डिफरेंट रेट्स हैं अकॉर्डिंग टू their as, तो वो आपको अच्छे से लर्न करने हैं, तभी आपको समझ में आएगा, तभी ये जो क्वेश्चन है आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। आज हम करेंगे यहीं तक का ही टॉपिक, नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।